Good morning students, how are you? I am Kamlesh Sharma and you are watching my YouTube channel Evergreen English Classes. और टेंथ क्लास के फर्स्ट चैप्टर के दो वीडियोज़ हम पहले देख चुके हैं। जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा है वो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाएं और देखें। आज हम थर्ड पार्ट में चलते हैं, आओ साथ मिलकर आगे बढ़े। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया था विद गॉड तक। हम नेक्स्ट लाइन में देखें। सो तो आता है in order not to shake the writer's faith in God. आता है राइटर का फेथ यानी लेखक का विश्वास, भरोसा इन गॉड एंड ईश्वर में। आता है ईश्वर, ईश्वर में लेखक का भरोसा न हिल पाए, क्या नहीं कर पाए, न हिल पाए, उसके लिए the post master, the post master came up with an idea. Post master के दिमाग में विचार आया, मतलब उसे एक विचार सूझा। आंसर द लेटर, और क्या विचार सूझा कि लेटर का आंसर दिया जाए। But when he opened it, लेकिन जब उसने इसे खोला, इट वॉज एविडेंट, ये स्पष्ट था, दैट कि इट टू आंसर इट, कि इसका जवाब देना, टू आंसर इट इसका जवाब देना, he needed something more than goodwill. उसका आंसर देने का मतलब है कि उसे बजाय गुडविल, गुडविल शुभकामना, इंक स्याही एंड पेपर, पेपर के बजाय उसे कुछ और चाहिए था। But he stuck to, stuck to का मतलब हुआ अडिग रहा, अटल रहा। ये स्टिक टू होता है, फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब अडिग रहना, अटल रहना। टू हिज रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन मीन्स निर्णय, निश्चय। तो कह रहा है कि but he stuck to his resolution, किंतु वह, लेकिन वह अपने रेजोल्यूशन, अपने निर्णय पर अटक अडिग रहा, मतलब अटल रहा। He asked for money, asked for ये भी फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब है मांगा। तो उसने मांगा मनी यानी पैसा, फ्रॉम हिज एम्प्लॉयज, अपने कार्मिकों से, अपने साथियों से, यानी कार्मिकों से, कर्मचारियों से। तो उसने अपने कार्मिकों से धन मांगा। मनी का मतलब है धन मांगा, क्योंकि अगर हम पैसा कहते हैं तो पैसा क्या है, इंडियन मुद्रा है। ही हिमसेल्फ, वो स्वयं भी, ही हिमसेल्फ यानी वो खुद भी, gave part of his salary, और उसने खुद भी अपनी तनख्वाह का एक हिस्सा दिया। And several friends of his, और उसके अनेक मित्र वर ऑब्लाइज्ड बाध्य हुए थे टू गिव समथिंग कुछ ना कुछ देने के लिए। For an act of charity, for an act of charity यानी कि दयालुता के कार्य के लिए, और दयालुता के कार्य के लिए उसके बहुत से मित्र भी कुछ ना कुछ देने के लिए बाध्य हुए थे। It was impossible for him, और ये उसके लिए इस असंभव था, टू गैदर टुगेदर एक साथ जुटाना, द हंड्रेड पेसोज एक सौ पेसोज जुटाना, एक सौ पेसोज का मनी इकट्ठा करना उसके लिए असंभव था। किसके लिए? पोस्ट मास्टर के लिए। सो, इसलिए ही वॉज एबल, इसलिए वो सक्षम यानी योग्य हो पाया, यानी वो समर्थ हो पाया, टू सेंड यानी भेजने के लिए the farmer only a little more, केवल थोड़ा सा अधिक, किससे? देन हाफ, आधे से। अतः है आधे से वो थोड़ा ही अधिक मनी यानी पैसा भेज पाने में समर्थ हो पाया। He put the money in an envelope, उसने एक एनवलप में यानी एक लिफाफे में पैसा रखा, एड्रेस टू लेंचो, जिस पर लेंचो का एड्रेस लिखा हुआ था, पता लिखा हुआ था, एंड विथ इट, और इसके साथ ही ए लेटर, और इसके साथ ही एक लेटर कंटेनिंग, जिसमें निहित था क्या, ओनली ए सिंगल वर्ड, जिसमें केवल एक ही शब्द की समाविष्टि थी, एज अ सिग्नेचर साइन के रूप में, हस्ताक्षर के रूप में, और हस्ताक्षर किसके रूप में, गॉड के नाम से, यानी उसने गॉड उस लेटर में लिखा था। ओरल कॉम्प्रहेंशन चेक क्वेश्चंस हैं जो हम इनका अलग से वीडियो बनाएंगे। तो आगे देखिए आप, the following Sunday, following Sunday आने वाला संडे, अगला संडे, जैसे ही अगला संडे होता है उसके लिए कह रहा है द फॉलोइंग संडे यानी अगले Sunday. Lencho came a bit earlier, a bit का मतलब थोड़ा सा, केम मतलब आया, तो a bit earlier than usual यानी सामान्य से, तो अगले संडे लेंचो सामान्यतः से थोड़ा जल्दी आया। टू आस्क ये पूछने के लिए कि if there was a letter for him, क्या, क्या उसके लिए कोई पत्र था, ये पूछने के लिए अगले रविवार को लेंचो थोड़ा सा सामान्य से जल्दी आया। It was the postman himself, और ये स्वयं पोस्टमैन यानी डाकिया ही था, who handed the letter to him, जिसने उसे लेटर दिया था, जिसने उसे लेटर सौंपा था, लेटर सौंपने वाला ये डाकिया ही तो था। एक्सपीरियंसिंग द कंटेंटमेंट, एक्सपीरियंसिंग अनुभव करता हुआ, and handed the letter to him यानी उसे सौंपने वाला, वाइल द पोस्ट मास्टर, जबकि पोस्ट मास्टर यानी कि डाकपाल, एक्सपीरियंसिंग एंड अनुभव कर रहा था किसका, द कंटेंटमेंट, कंटेंटमेंट संतुष्टि का, आनंद का, संतुष्टि का अनुभव ले रहा था। ऑफ ए मैन एक ऐसे व्यक्ति की संतुष्टि का आनंद ले रहा था, अनुभव कर रहा था, who has performed a good deed, deed का मतलब कार्य, जिसने एक अच्छा कार्य किया है।
Looked on from his office, वह अपने ऑफिस से अपने दफ्तर से उसे देखता रहा। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. On seeing the money यानी पैसों को यानी मनी को देखकर। Lencho showed not the slightest, slightest का मतलब होता है हल्का सा भी, सरप्राइज यानी आश्चर्य का प्रदर्शन नहीं किया, मतलब आश्चर्य नहीं दिखाया, यानी उसको देखकर हल्का सा भी आश्चर्य उसे नहीं हुआ। किसको? मनी को देखकर। सच वॉज द कॉन्फिडेंस, ऐसा उसका विश्वास था, यानी इस प्रकार से उसका विश्वास था। बट किंतु ही बिकेम एंग्री, लेकिन वो क्रोधित हो गया। कब? When he counted the money, जब उसने पैसे को गिना तो क्रोधित हो गया। God could not have made a mistake, ईश्वर गलती नहीं कर सकता। नोर नहीं कुड ही हैव डिनाइड, और न ही वो मना कर सकता। डिनाई सबसे बना डिनाइड वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। लेंचो वॉट, न ही वो लेंचो को मना कर सकता था। वॉट ही हैड रिक्वेस्टेड, जिसके लिए उसने रिक्वेस्ट यानी निवेदन किया था, विनती की थी। इमीडिएटली तुरंत ही Lencho went up to the window to ask for paper and ink, और शीघ्र ही एंड तुरंत तत्काल ही लेंचो खिड़की पर पेपर और इंक यानी कागज़ और स्याही मांगने के लिए गया। On the public writing table, और सार्वजनिक लेखन मेज पर ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना शुरू किया। But with much wrinkling of his brow, brow means बोहें, और अपनी बोहें पर अत्यधिक सलवटे डालते हुए, कोज्ड बाय द एफर्ट, जो उस प्रयास से उत्पन्न हुई थी, he had to make to express his ideas, जिसके लिए उसे अपने आइडियाज़ को, अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए बनाना पड़ा। व्हेन ही फिनिश्ड, और जब उसने समाप्त किया, यानी जब उसने लिखना समाप्त कर लिया, he went to the window, वो खिड़की पर गया, यानी खिड़की के पास गया, टू बाय ए स्टैम्प, यानी टिकट लेने के लिए, यानी टिकट खरीदने के लिए खिड़की पर गया। विच ही लिक्ड, जिसको उसने थूक लगाया, लिक्ड का मतलब चाटा, लेकिन यहाँ पर टिकट के लिए क्या आएगा, थूक लगाया। एंड देन, और फिर अफिक्स्ड एंड चिपकाया, टू द एनवलप, और फिर इसे एनवलप को चिपका दिया, यानी कि लिफाफे पर चिपका दिया। With a blow, blow means प्रहार, of his fist, fist means मुट्ठी, और फिर इसे अपनी मुट्ठी के एक प्रहार से इसे एनवेलप एंड लिफाफे पर चिपका दिया। द मोमेंट, जिस क्षण, the letter fell into the mail box, और जिस समय, जिस क्षण ये लेटर मेल बॉक्स में पड़ा, यानी डाक डिब्बे में पड़ा, the post master went to open it, post master उसे खोलने के लिए गया।
It said, इसमें लिखा था, क्या लिखा था? गॉड, हे ईश्वर, हे परमात्मा, ऑफ द मनी, उस पैसे में से, दैट आई आस्क्ड फॉर, जो मैंने मांगा था, ओनली सेवेंटी पेसोज, केवल सेवेंटी पेसोज रीच्ड मी, मेरे तक पहुंचा। तो कह रहा है ईश्वर, जो पैसा मैंने आपसे मांगा था उन पैसों में से केवल सत्तर पैसोज, यानी सत्तर पैसोज ही मेरे पास पहुंचा। सेंड मी द रेस्ट, बाकी का मेरे पास भेजो, यानी शेष भी भेजो। सिंस, क्योंकि I need it very much, क्योंकि इसकी मेरे को बहुत आवश्यकता है। बट डोंट सेंड इट, लेकिन आप मत भेजना, यानी लेकिन आप इस पैसों को, यानी जो शेष पैसा आप भेजो उसको मत भेजना। किसको? टू मी, मुझे। कैसे? थ्रू द मेल, डाक के द्वारा। किंतु इन पैसों को आप मुझे डाक के द्वारा मत भेजना। बिकॉज, क्योंकि द पोस्ट, पोस्ट ऑफिस, क्योंकि पोस्ट ऑफिस जो एम्प्लॉयज हैं, पोस्ट ऑफिस में काम करने वाले कार्मिक हैं, are a bunch of crooks. Crooks यानी बेईमान, क्रुक्स यानी बेईमान, बहुत सारे बहुवचन का है ये, प्लूरल वर्ड है। बंच का मतलब समूह, क्योंकि पोस्ट ऑफिस में काम करने वाले कार्मिक बेईमानों का एक गुच्छा है, मतलब एक समूह है, वर्ग है, लेंचो। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार से हम टेंथ क्लास का ये फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट करते हैं। लास्ट में आप देखते हैं इसमें एक सटायर है, एक व्यंग्य है, और क्वेश्चन आंसर के लिए मैंने पहले बताया आपको, एक अलग से वीडियो बनाएंगे जिसमें डिस्कशन करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन है, क्या उसका आंसर है। और नेक्स्ट चैप्टर के लिए अगली वीडियो में मिलते हैं आपसे। अगर अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you.